हलो एरवन वेल्गन पो देएस कूजी रास्तान जी के अध्यन का ये गैरवा लेक्चर है हमने पढ़ा किस प्रकास रास्तान को भोतिक प्रदेशों में बाटा गया है अब ज्यादा कुछ इस टोपिक में बचा नहीं है एक दो एक टोपिक है उसको करवाने के बाद इसकी समरी हो जाएगी तो उसके बाद इसकी क्यूसान अपन लेंगे अपना लास्ट टोपिक चल रहा था उत्तर पच्चमी मरू परदेश सबसे पहली बात मैंने आपको बताया था जब उत्तर पच्चमी बात होगी तो आपको सबसे पहले तो उत्तर पच्चमी मरू परदेश के बात करते दे तो यहां से आता है इतना बड़ा बीच में ये अरावली वाला एरिया आ जाता है रिसको भी दो भागों में डिवाइड किया जाता है इस एक उत्तरभचवी भाग कोई क्योंकि ये तो है अर्दस उसको होता है ये सुसको होता है बालो का स्पूत युक्तर बालो का स्पूत मुक्त ये सारी चीजे जो है आपक के माद्यम से भी समझेंगे और डिटेलिंग भी उनकी लेंगे सबसे पहली बात ही है अरावली की वरष्टी चाया प्रदेश होने के कारण यानि वरष्टी चाया का मतलब क्या होता है वरष्टी चाया का मतलब अरावली की चाया इस प्रदेश के अंदर पढ़ती यानि जैस इसके सामने आ जाती है इसके आड में आ जाती है होने के कारण दक्षिनी पच्छमी मानसून अरब संगरों बंगाल के खाड़ी का मानसून समयनतियां वर्षा नहीं करता है अब यह क्या बला है वही यह बला यह है आप इस मेप से समझ सकते हैं भारत का मेप को देखना तब यह समझ में आएगा दक्सिनी पच्छिमी तो अपना यहां आ गया पच्छिम अपना इधर होता है बिल्कुल भारत के मेप सपन देखे तो तो नीचे नीचे अपना होता है दक्सिन और इधर होता है पच्छिम अदक्सिनी पच्छिम मानसून दक्सिनी पच्छिमी मानस मानसून यहां अरब सागर है और यह बेव बंगाल है बंगाली घाड़ी इतना आपको याद होना चीज़ है ठीक ना तो यह मानसून जो है यहां पर वर्सा नहीं करता है अब आप यह कहोगे सर अरावली जो है वो तो आपने कुछ यहां बताई है ठीक है फिर अगर मान कि यहां बर्साक करनी है तो क्या दिक्कěत है मानसून को सीडि़ी सी बात है आप एक विन मेप पे चले मैंने क्या बताया आपको कि अरावली जो है वो इस तरीके से है अरावली परदेश अपने देखा यह देख लिजा आप मेप में यह देखिए अरावली वाला सेत्र है वो कहा है यह देख लिजी यह फिर यहां बरसाद करने में कह दिक्कत है जबकि बरसाद भी दर से आ रही साइट से कोई बताए को मुझे इसके समझने के लिए आपको ज़स्ट रटना नहीं है समझना है क्योंकि समझेंगे तो लोजिक क्लियर होगा ऐसे तो नहीं होगा दोस्तों मेरे भाईयों अपन को अगर इस सेत्र में बरसाद करनी है थोड़ासा इस सेत्र में बरसाद करनी है अपन को तो अरावली आड में आरहा है ये कहा गया है अभी ज़स्ट मैंने कहा है दूसरी बात क्या कहिए दक्सिनी पच्छिमी मांसून self है तो ये क्यों नहीं आ रहा है दिक्कत ये है कि अराउली केवल यहीं नहीं है यह आगे भी आती है जनाब अराउली गुझरात से लेकर लिकलती है और दिल्ली तक जाती है बीच में राजस्तान आता है ठीक हैará थोड़ा सा हर्याना भी आ जाता है तो ध्यान रखियेगा अराउली यहीं समाप्त नहीं है अरावली आगे भी है और ये अरावली का जो परवत है यही मांसून को रोकता है इसमें जाने से तो लोजिक लेर होगे ना अरावली कैसे बीच में आ रही है राजस्तान वाली अरावली बीच में नहीं आ रही है गुजरात वाली अरावली परवत माला प्रतमाला है और यह गुजरात वाली इसको रोपती है I hope लोजिका आपका क्लियर हो गया होगा कि क्यों यह लाइन जो मैंने अभी आपको बताई यह ऐसी लिखी हुई है अब यहाँ पर ध्यान से देखिए लाइन आपको सोझ में आ जाए कि रटेंगे तो नहीं आती दक्सिनी पच्चिमी मांसून अरब सागर वो बंगाल की खाड़ी का मांसून सामने ते यह वर्षा नहीं करता है तो अरब सागर वाला मांसून क्यों मर्षा नहीं कर गया है क्योंकि गुजरात वाली अरावली आएगी अब फिर आता है कि साहब आपने तो बंगाल की खाड़ी का भी नहीं कर रहा तो बंगाल की खाड़ी का लोजिक भी सुनिए नीची आ जाते हैं वापिस ये देखे अपना मेपे ये अब ये तो अपना हो गया अरब सागरवाला अरेबियन सी लिखावा यहाँ पर देख लीजिए अब ये अपना बेव बंगाल है बंगाल की खाड़ी हो गया तो जब यहां से अरवली इधर जा रही है दिल्ली की तरफ तो इधर अरब सागरवाला तो नहीं आ सकता कनफर्म हो गया लेकिन बंगाल की खाड़ी वाला यह भी आ रही बीच में तो यहां पर अरवली की वज़े से वर्सा का जो मांसून है वो आई नहीं पाता है बस बसरते बात इतना है बंगाल की खाड़ी से जो मांसून आता है उसको रोकती है राजस्तान वारी अरवली और जो इधर से आता है उसे रोक किये गुजरात वाली रावली कोई कन्भूजन नहीं रहेगा आप क्लियर एकदम हो चुका है ठीक है आगे चले आगे चलते हैं यह मैंने कल उच्चा वच पढ़ायते हैं बहुत से लोग सोच रहेंगे इनका क्या काम है अभी देखना इनका बहुत बड़ी है लोजिक समझाओंगे आपको क्या काम आते हैं अगला पॉइंट आता है एक बार आप मैप को दिमांग बिठा लेंगे ना तो बैसे ही यह सारी रटने ही जोरती नहीं पड़ेगे इस प्रदेश का सामान ने ढाल पूरू से पच्चिम की ओर तता उत्तर से दक्षिन की ओर रहता है पूरू से पच्चिम की ओर इधर की ओर और उत्तर से दक्षिन की ओर इधर की ओर रहेगा तो सामान ने ढाल कैसे रहेगा पूरू से पच्चिम की ओर ये देखिए अपने कल ही पढ़ा था यह मैप देखिये जहां पर ऊचाई होगी उससे अपन नीचे चलता है जहां उचाई होगी वहाँ से नीचे चलेंगे तो सबसे ज़ाँ नीचाई यहाँ पर है अपने इस उच्चा उच वाले मैप से देखा 150 से कम मीटर की उचाई है यहाँ पर अब इससे ज़्यादा उचाई कहाँ पर है इससे ज़्यादा उचाई यहाँ पर है और उससे भी ज़्यादा उचाई यहाँ पर है तो यहाँ यहाँ तो बहुत ज़्यादा तो होता क्या है मैंने क्या का उत्तर से दक्सिन की ओर ये उत्तर ये दक्सिन और पूरव से पच्छिम की ओर तो ये जो है इसके डायरेक्शन आप देखेंगे ये इधर इधर की साइट डायरेक्शन आप जा रहा है तो यहाँ ज़्यादा उचाई है तो ढाल तो इधर ही रहेगा न भाई तो यह क्या होगा यह तो उत्तर है और यह कहां जा रहा है दक्सिंड की ओर जा रहा है और इधर से अगर आपन देखे दूसरी दिशा से तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से जा रहा है इधर की तरब तो यह जो लोजिक है क्योंकि यहां पर उंचाई ज्यादा है तो आदमे कोई लुड़केगा तो यहां तो इधर लुड़केगा यहां पर नीचाई है और यहां पर भी नीचाई है तो क्या direction बनी इसकी उत्तर से दक्षिन की ओर और पूरव से पच्षिम की ओर और exact मैं कहूँ इस map के अनुसार तो यह exact उत्तर भी नहीं उत्तर तो यहां है तो यह हो जाएगा उत्तर पूरव से दक्षिन पच्षिम की ओर देख लेना यह लिखा होगा आगे चलते हैं यह देखिए यह क्या लिखा हुआ है उत्तर पूरु से दक्षिन पच्षिम की ओर है समझ मैं गया न क्यों है क्योंकि वहाँ पर मुच्चा ही जादा है उच्चा उच्वाला मेपला वीडियो नहीं देखा तो कल वाले वीडियो को जाकर देखे आगे जलते हैं धोरे पूँच लिए जाता है रेगिस्तान में रेत के विशाल लहरे दार टीले जो होते हैं उन्हें धोरे कहा जाता है देखना है किस प्रकार क्यों होते हैं तो यह देख भी लीजी आप यह जो होते हैं इन्हें हम धोरे कहते हैं ठीक है यह देख लीजे लहरे दार टीले है इने धोरे कहते है ठीक है आगे और भी चीज़े आएगी घनत्व दोस्तों वैसे तो पुरी दुनिया में जतने भी रेकिस्तान होए है वहां से सबी रेकिस्तानों से जादा घनत्व है इस रेकिस्तान का थारवालेगा लेकिन फिर भी अगर बात करें तो मरस्तली जिलों में जनसंग्या घनत्व प्रतिवेक्ती लगभग 100 प्रतिवेक्ती वर्ग किलोमेटर है यानि कि एक किलोमेटर में लगभग 100 वेक्ती रहेंगे एक वर्ग किलोमेटर में वर्षा जो है बीस सेमी से पचास सेमी होती ये पहले पर पढ़ चुके वर्षपती यहाँ पर होती बल पानी है नहीं तो वर्षपती तो वही होगी बबूल, फोक, खेजडी, केर, बेर, सेवन, घांस जिसके वारा मुझे डीटेल से बढ़ा, इसके अलावा, सीवन और तुरडिगम, परमु की यहाँ पर घांस पाई जाती है लूनी नदी, यहाँ की परमु नदी है, गंगा भी कह सकते हैं रेगस्तान की से और आगे चले अपन, तो अपने पास आता है, पच्छिमी मरुस्तल का लगबग 60% भाग जो है, बालू का इस प्रितों से आच्छा दित है, हो गई क्योंकि वो मरुस्तल है तो और यह भाग जो है, यह भूभाग जो है, समुद्र तल से 60 मेटर की उसाई से लगबग 360 तक यह वेरी करता है, 360 तक यह जाता है, इतना यह उंचा है आगे चले, रेखिये या पउना नुवर्ती बालू का इस पूच जो होता है, यह वर्स बर एक ही दिसा में बेहने वाली वाईयू के कारणा बनता है, रेखिये या पउना नुवर्ती बालू का इस पूच जो होता है, वह होता है, रेखिये या पउना नुवर्ती आगे आता है अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ यह इस्पूथ बिकानेर गंगानगर चूरू जुन जुन जुलो में पाई जाता है, अनुप्रस्थ इस्पूथ होता है और यह इस प्रकार के इस्पूथ होता है, ध्यान से देख लिएगा, इस प्रकार के इस्पूथ होता ह उन्हें अनुप्रस्त स्पूद कहा जाता है और ये स्पूद विकानेर गंगानगर चूरू जुन जुनु जिलो में पाई जाते है चारी जिलो में पाई जाते है और इनका प्रस्ट कहीं बार पूंचा गया है चारी जिलो का नाम भी पूंच लिया है तो आपको भीकानेड, सिर्गंगानगर, चूरू और जुन-जुनु याद रखना है, धियान रखिएगा, ये जो भीकानेड, सिर्गंगानगर, चूरू और जुन-जुनु है, वो आपके उत्तर दिसामे है, ठीक है ना, थोड़ी मुचाये के आ जाते हैं इए, साम बहने वाली पाउनों के द्वारा होती है तो सीब का ध्यान रख लेना सीब भएगा विप्रीद दिसा में जो पाउने भएगी उनसरत पत्ति होगी सीब की आगे आता है अपना बर खाना अथ्वा अर्द चंद्रा का बेसिकली क्या होता है इस प्रकार के भी स्पूद बने होते हैं इनकी डाइग्राम में आपको दिखा देता हूँ यह देखिए यह इस प्रकार के यह बिलकुल आधे चांद से आपको लग रहे होंगे यहाँ पर आ इने केते हैं बर खाना या अर्द चंद्राकार बालु का स्पूद जयता है अब दोस्तों इस डाइग्राम में आप देखिए कि आपने यह चंद्राकार तो धेख लियले अर्द चंद्राकार अब आप देख रहे हैं यहाँ पर नीचे बिलकुल खाई सी बन से जाती है बि ऐसे आप यहां भी देखे नीचे जो है बिलकुल खाई सी बनती जाती है तो यह खाई सी बनती है इसमें क्या होता है जब बरसाद आती है तो इसमें पानी जो है वो थोड़ा सा जमा हो जाता है इस्टोर हो जाता है थोड़ा सा जादा नहीं तो इसको क्या कहा जाता है यह प पूछा भी अब मरहो थार मनुस्तल के जटिल बालू का इस्पितों की कतार के मध्धे पने देखा भी निचली भूमी जो वर्षा से जल्यूक्त हो जाती है उसे कहा जाता है मरहो ध्यान रखना इसको भूलना मत बहुत इंपोटेंट यह आगे जलते हैं अब अपने पास आत धनिय केतना के देख थोड़ा सा तो नाम मातर का न के बराबर यह लोजिक मेंने बताया था तो जहां जीवन की संभावना बिल्कुर न के बराबर है वो क्या हो जाएगा धरियन धरियन वो जगह होती जहां जीवन की संभावना बहुत न के बराबर होती है जैसल मेर के अं वह जोदपुर का नाम तो जोदपुर ही यहां क्यों आया है यहां इसलिह आया है क्योंकि यहट भी 12 narưởng उस्तली जिलो में आता है। ठीक न? यहां सभी प्रकार के बालों का इस्पूत पाए जाते हैं जोदपूर एक मात्रेशी जगह है इसा जिला है जहां सभी प्रकार के बालों का इस्पूत पाए जाते है ध्यान रख लेना रख लेना एक हाता है टाठ स्लेस रन तो इसको आप टाठरन पढ़ सकते हैं बालोग का एस्पूतों के बीच की निम्न भूमी में जल के भर जाने से अईस्ता ही जीले हैं उन्दल्दली भूमी बनती है उसे कहते हैं टाठरन तो यह जो मैंने अभी बता है आपको बिल्कुल एज़िटी जो चीज मैंने अभी यहाँ पर बताई थी निम्ने की भूमी है यहाँ पानी जमा हो जाता है तो इसे टाठरन भी कहा जाता है आगे चलते हैं अब यह टाठरन जो है अब यह अपन ने मरहो पड़ाता सेम वही चीज है अब देखिए बड़े काम की चीज यह है उत्तर पच्चिमी मरुख प्रदेश को भी चार भागों में बाटा गया है एक बार तो एज़िटी जैसा का इसा पूछ लिया था कि कितने भागों बाटा है तो लिखना था चार अब राजस्तान प्रदेश को पहले चार भागों में बाटा पिर हमने इसको सुस्क और अर्द सुस्क दो भागों में कंसिडर किया अब उसके बाद अपन पड़ रहे हैं कि इनको चार भागों बाटा है आपके दिम्हाँ में राइट क्यों अक्यूंट compelled रहा है क्यों करना, कारण यह है दोस्तों entity करने के लिए क्योंगि अपने राजस्तान को चार बागों क्यों बटा क्योंकि वहां की जलवायू कंडिशन अलग लगती वहां की जो जीयोग्राफिकल तो है रेत तो दोनों ही तरफ है लेकिन दूस्तरी तरफ क्या है अर्द सुस्क प्रदे से जलवायू का परिवरतन आ गया इसके बाद अपने को पता चलता है कि यहां की जो डीजनल लोकल कंडिशन है उनका नुसार चार भाग में यह है कैसे हैं अगर आप इस जगह अलग होगी तो यह हो गया एक भाग उसी प्रकार से आप देखें तो यह आपका रेतीला सुस्क प्रदेस जो है जो आपका जेसल में रा रहा है आपका बाड में रा रहा है यह जो मोर्स्तले भूमी है यह अलग हो गया तो यह हो गया दूसरा अब तीसरा होता है जो आपक लूनी नदी वाला बेसिन आ रहा है लूनी नदी वाला जो बेसिन है लूनी वो हो गया अलग क्योंकि यहां पर तो नदी भी है और उसके अलावा जो सेखावटी या बंगर सेत्र है सेखावटी प्रदेश या बंगर सेत्र भू आकारिक प्रदेशों में बांटा गिया है विवक्त किया गिया है पहला आपने देखा लूनी और जौए का बेशन नमबर एक, नमबर दो, नमबर तीन अपने उपर नीचे थे क्योंको पर ने मेप के नसाथ देखा यहां पर अलग अलग दे रखे नमबर का कोई फरग नी परता, चार भाग है बस यतना ध्यान रखना लूनी या जौए का बेशन, आपको पता है लूनी या जौए का बेशन अब इसके अंदर क्या आते है, पाली, जालो, शिरोही, जोदपुर, नागोर के दक्षनी भागों में इस्तिस सित्रा आता है हमने अभी देखा मेप में, कहां पर है लूनी जौए का बेशन, ये रहा ये आपका पूरा एरिय रहा, तो यहां ये जो बेसिन आएगा, ये वही पूरा जोदपुर वगरा, नागोर वगरा इसके दक्षनी भाग जो है, वो आ रहा है, जालोर, शिरोही वगरा सब तो ये हो गया, एक अपना पहला, वी वरहद भाग इसका मरुस्तलिय प्रदेश का आगे जलते हैं, सुष्क रेतिला अथवा, मरुस्तलिय प्रदेश, जिसमें जैसल मेरा रहा है, बार मेरा रहा है, वो पूरा शैत्रा है जो भी अपने देखा सुस्क मरसलते पदे से इस राज्य में सबसे कम वर्षा होती है सबसे पहले दिया बात देर लीजे 25 सेमी या 20 सेमी आप आंक्रा लगा सकते हैं सम वर्षा तता पच्छिम में इस्तित इसके अंत्रकत बाड मेर जैसल मेर विकानेर जोत्तुर चूरू के पच्छिमी भाग सेमले थे यानि कि एक बात आपने देखी लूनी और जमाय के बेशन में अपन धक्छन की ओर चल रहे है और इसमें सुस्क रेतिले में अपन चल रहे हैं पच्छिम की ओर बाइदमें अपन देख सकते हैं यह देखिए यह अपना सुस्क रेतिला तो इसमें क्या आ रहा है बाडमेर जोदपुर जोदपुर का पच्छिमी भाग आ रहा है आपका चूरू और यह पूरा एरिया आ रहा है आपका जेसल मेरवाला यह हो जाएगा अपना सुस्क रेतिला प्रदेश कोई confusion नहीं होना चाहिए आगे चलते हैं आगे अपना आता है घगगर का मैदान घगगर का मैदान बैसिकली दो जीले आ रहे है हनमानगड गंगानगर और मैदानी सेत्र है यह जिसका निर्मान घगगर ने दे कि बार से हुआ था इसलिए तली या नाली का विस्तारक हनमान शुरतगड अनोगड होते है यह पाकिस्तान तक फेला हुआ है और सुरतगड पाकिस्तान से मातर 70 किलोमेटर की दूरी पर आपको पता होगा तो यह जो है आपका घगगर का मैदान हो जाता है जो की उपर उपर उत्तर में आता है फिर आता है सेकावाटी प्रदेश जो की बांगर प्रदेश है सेकावाटी के अंदर का जुन्दुनू सीकर चुरू तीनी जिले आता है तता नागोर जिले का उत्तरी भाग भी समलित है इसके अंदर मैंने अभी क्या कहा सेकावटी के अंदर तींज ले आता है और ये जो अपन अध्यन कर रहे हैं भोगोलिक उसके अंदर अपने पास थोड़ा सा उत्तर का पाड़ी भी आता है बाईदमेब आप देखिए एक बात और बता जेता हूँ ये जो मैं बता रहा हूँ इसके अंदर नमक की मात्रा काफी ज़्यादा पाई जाती इस सेत्र के अंदर तो ये देख लीजिए ये ये पुरा बागर सेत्र है तो यह थोड़ा सा नागोर भी टच कर रहा है आप देख सकते हैं आगे समझ में वहां से मेप से नहीं समझ में आ रहा है तो देख लीजिए नागोर भी आ रहा है आ रहा है ना शीकर चुरू जुन जुन नागोर इतना नहीं आरा नागोर का उत्तरी भाग आ रहा है थोड़ा सा तो यहां के जो पानी जो है नागोर वाली में तो बैसे लवनीत मात्रा काफी ज़्यादा होती है, नमक काफी ज़्यादा होता है तो यह हो गया अपना सेकावटिक अंतरगर सीकर जिंजनी चुरू जाग नागोर जिले भी संभीद होते हैं यहां अनेक लवनिय गर्थ या रन पाई जाते हैं तो यह अपना पहला जो है भोतिक प्रदेश पूरा हुआ इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चीए दिक्कत हो तो अभी कमेंट करें बताएं बहुत इंपोर्टेंट है यह बहुत जादा प्रश्ण बनते हैं और यह अगर आपने समझ लिया तो आगे इसको अपन देखना तो आगे जब जाएंगे तो इसको इसको इस्क्तरी से पर रिलेट करेंगे इसको आर्ट एन कल्चर से पर रिलेट करेंगे इसको इसलिए सबसे पहले पढ़ाय जा रहा है क्योंकि इसको आगे जाकर बहुत सारी चीजों से जोड़ना है अब कहीने कहीं जलवाई यू अलग होगी कहीं जलवाई थोड़ी सिरोई का आदमी जो पहनेगा क्योंकि यहां पर टेंपरेचर की बहुत बड़ी विविता है तो बहुत सारा मेटर करेगा है यह बहुत आपको बड़ी अतरीके समझ में आना चाहिए तो राजस्तान के भोगोलिक परदेशों में से यह एक अपना पहला भोगोलिक परदेश आज यहां पर संपूर्ण हुआ इसके बाद अपना आएगा अरावली परवत सिरेणी वाला परदेश जिसके बारे में आपन देटेल में अधियन करेंगा यहां पर थोड़ा और वी लेता हैं इस लेक्चर में दोस्तों यह सबसे बड़ा पार राजस्तान का इसमें अपने ज्यादा टाम लिया क्योंकि इससे बहुत जशादा चीजे कवर होती है बहुत ज़़ा क्यूशनिस से बनते हैं अब आगे अपन पढ़ेंगे अरावली परवत स्रेणी या अरावली परवत स्रेणी और पहाडी वाला प्रदेशिव से कहा जाता है सिंपल से बात आपको सबसे पहले यह समझनी पढ़ेगी इसको गड़ समझना है कि अरावली का क्या रोल है राजस्तान के अंदर या अरावली है क्या दोस्तों जियोग्राफिकल कंडिसन जब अपन राजस्पान की पढ़ते हैं तो अरावली का बहुत बड़ा रोल आता है मानसून को ये एफेक्ट करती सबसे बड़ी बात दूसरी बात है ये जहां जहां अरावली है वहाँ वहाँ अलग-अलग खनीजों की मात्रा पाए जाती है अलग-अलग प्रकार की चीज़े होती है और ये अरावली जो है कि वो राजस्थान में नहीं है ये अरावली गुजरास से निकली हुई है और गुजरास से निकल कर की ये दिली तक जाती है टोटल छेसो बान में मैं यह आपर बता दो आपको 692 छेसो बान में किलोमेटर का जो है लंबाई ये घेरती है गुजरात से निकली हुई यह और राजस्तान राज्जी के अंदर अरावली में जो करनावत रूप से उत्तर पूरु से दक्षिन पच्चिम दिसाक में देहली गुजरात तक जाती है यानि कि इस प्रकार से यह जाती है यह देख लीजिए आपको यह है ऐसे है तो यह एक करनावत रूप हो गया तो इस प्रकार से यह जब 20 से प्रवतमाला निकलती है तो बहुत सारी चीज़े इदर वदर होती है और इसकी कुल लंबाई जो है 625 किलोमेटर विस्तरत रोर पे ना पी गई है यह प्रवसरेणी जो होती है रास्तान को दो असमान भागों में यह बांड देती है क्योंकि आप यह मैप पे देख सकते हैंugs जैसे अरावली निकलेगी तो दो भागों में तो बैसे इबट गया है क्योंकि एक भाग हो गया है इधर का तो इसी वज़े से राजस्तान में एक भाग में तो पानी होता है थोड़ा सा एक भाग बिल्कुल सुका होता है ये अरावली पुरुदमाला की कारण बहुत ज़्यादा एफेक्ट होता है कहीं जग़ जग़ इसमें छोटी पहाड़ियां है कहीं जग़ ये बहुत बड़ी उची हो जाती है पर वो स्रेणियां है और उसके साथ साथ ये सांस्कृतिक जो जीवन है राजस्तान का उसको भी काफी ज़्यादा इफेक्ट करती है इस रेणी का स्वरूप अजमेर और सिरोही आगर आप देखें ये देख लिए अजमेर और सिरोही वाला जो पार्ट होता है यहां पर पूरे मेप मेपन देखें ये अजमेर और इसके बाद अपना पड़ता है ये सिरोही अजमेर और सिरोही वाला जो पार्ट होता है वो गुजराद तक एक तानपूरे की तरह दिखाए देता है तानपुरा एक device होता है जिसे बजाया जाता है तो ये जो part होता है ये तानपुरे की तरह दिखाया जाता है तो इसको एक बार RPC में पूचा गया था तो बहुत सारी चीछे हैं बहुत सारी detailing है इसके बारे में अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में फिलाग लिए धन्यवाद अगर कोई डाउट हो कुछ भी चीज आपको जाननी हो तो संपर्क कर सकते हैं और इसके पिछले वाले वीडियो का PDF जो है मैंने डाल दिया है इससे संबंदित सारे चारो पार्ट उसमें आ गए है नोर्स वाला पीडियो ताओ तो आप उसको टेलिग्राम से ले सकते हैं और आगे एक दो लेक्चर ओड लेगा इसके बाद अपना आगे बढ़ेंगे जियोग्राफी में थेंक्यू